आज हम सीखने वाल है एक्सल में डेटा वैलिडीशन है इसको जी माल करते हैं यह बहुत यूजफूल फीचर है एक्सल का तो हमने यहाँ पर एक टेबल बनाए हुई है और हम देखते हैं कि इसमें data validation की इस्तमाल करके इस table को कैसे और बहतर बना सकते हैं मानिए आप जो table में जो आपने कुछ column लिये हैं जैसे gender है, age है, address है, interest है इनको आप कैसे data validation से ठीक तरीके से बिना कोई गलती किये अपने किसी भी साथी से type करवा सकते हैं यहां पर आप देखिए अगर यह mail लिखा हुआ है, अगर इसको manually कोई ME कर देगा तो आप उस गलती को नहीं पकड़ पाएंगे लेकिन data validation यह गलती होने ही नहीं देगा वो कैसे चलिए जान लेते हैं, यहां पर आप इस list को भी हम हटा देते हैं यहां से यह देखिये अब हमें यहां पर हमें यहां पर जेंडर किसी से type कराना है, तो हमने यहां पर एक अलग से दो list और बना रखी है जेंडर में हमने में मेल और female दिया हुआ है उसको हम कैसे यहां पर लेके आएंगे, बिन खोई गल्ती की कह Cyber कर पाएगा जानते हैं यहां पर इस column को select manage data test पर आपको दिखा जाते हैं यहां पर आपको दिखाईए देगा data validation पर जाएए और यहां पर आपको तीन identified देंग एक setting input message और ErrorAlert आप setting में जाईए सेटिंग में यहां पर allow का बटन दिखाई देगा, allow यानि कि आपको यहां पर क्या allow करना है, किस चीज की permission आपको इस list में देनी है, इसको खोल लीजिए, यहां पर आपको दिखाई देगा list, इसको बन कीजिए, यहां पर आपको दो टिक और लगानी होंगी, ignore blank और in cell drop down, अगर आप इस option पर टिक लगाते हैं, तो इस list को select कर लेते हैं, यहां पर यहां से पूछेगा source, तो हम यहां पर जो आभी हमने gender का column select किया है, तो हम source भी gender वाली ही बताएंगे, तो source देने के लिए आप यहां पर इसको इस icon पर click कीजिए, और यहां से इसको male और female select करके source द cell पर बन जाएगा, आप यह देखिए, जब इसको खोलेंगे, तो यहां पर male और female दो option दिखाई देंगे, जब आप इसको select करेंगे, तो वो data आपके cell में enter हो जाएगा, इसी तरीके से इसको आप और भी cells पर इस formula को apply कर सकते हैं, इसके लिए आपको सिर्म पर इसे copy करना हो बागी cells को select करना होगा, राइट लिक कीजिए, पेस special पर जाएगे, और यहां पर आपको paste में दिखाई देगा validation, इस पर टिक कर दीजिए और इसे ok कर दीजिए, अब आपके हर cell पर एक drop down menu खुलने लग जाएगा, बस आपको select करते जाना है, तो यहां आपको type करने की ज़ type करता है, तो क्या होता है, क्या वो इसे accept करेगा, यह देखिए, यहां पर एक error message आ गया है, वो इसे spelling को नहीं ले रहा है, आपको वो spelling या तो ठीक लिखनी होगी, या फिर उस menu में से select करनी होगी, यहां पर ठीक spelling लिखके देखते हैं, देखिए, उसने कोई error न दिया, यह हमने कुछ भी type कर दिया, तो यहां पर उसको type करनी की permission नहीं देगा, तो यह तो आपने देखा कि हम male और female यानी gender को हमने कैसे बनाए, एक बार आप दोबारा देख लेते हैं, address के लिए इसको देते हैं, यहां से आपका सारा data हम हटा देते हैं, और address के लिए data validation को देते हैं हमने address वाले cell को select किया, एक बार दोबारा देख लेते हैं, data validation पर गए, यहां पर हमने list को select किया, और source में हमने यहां पर दिया, मतुरा दिल्ली आगरा, और यह देखिए, एक list, drop down menu आपके हर cell पर आ गया, अब आप बड़े आराम से, किसी को भी यह type करने के लिए दे सकते ह है, कि यह data तुमको हमारी table में enter करना है, और वो बिना कोई mistake किया, क्योंकि उसको permission होगी ही नहीं, कि वो इसके लावा और कुछ भी type कर पाए, अब आता है यहां पर age का option, age वाले option में, आप यहां पर, क्योंकि हर किसी के age एक जैसी नहीं हो सकती, यह different हो सकती है, तो यहां यहां पर आपको between वाले option का इस्तमाल करना होगा, यहां पर हम देते हैं उसको, कि age में वो number की जगए text टाइब ना कर दे, या भई किसी की age को 100 साल से उपर ना कर दे, तो उसके लिए आप यहां पर एक between का option है, इसमें data validation में बहुत अच्छा है, आप उसको इसको इसमाल कर आप इसमें आप 18 साल से कम के लोग नहीं रखने हैं, और 32 साल से ज्यादा के लोग नहीं रखने हैं, यहां पर आप मिनिमम में 18 साल भर देते हैं, और मैक्सिमम में 32 साल, और इसको इहां से ok कर देंगे, तो यह पूरी लिस्ट में वो formula apply हो जाएगा, अगर आप 32 साल से क्योंकि अभी यहां पर हमारे साथ से नहीं आ रही है, क्योंकि यह जो message है, किसी type करने वाले क्योंकि यह नहीं बता रहा है, उसको असल में type यहां पर क्या करना है, वो सिर्क यह कह रहा है, the value you entered is not valid, तो valid value उसको हम कैसे बताएंगे, तो valid value बताने के लिए हम यहां पर अप यहां पर इसके लिए input message आप यहां पर दिया गया है, तो input message तो पहले ही बता देगा, कि आपको यह feed करना है, यहां पर, तो input message आप select करेंगे, तो यहां पर आ जाएगा, show input message when cell is selected, उसको आप जैसे ही वो cell को select करेंगा, तो यह जो message है उसको दिखने लग जाएगा, तो यहा यहां पर अब यूनिकोर्ड हिंदी में आपको type करके दिखाएंगे, देखिए, उम्र type कीजिए, यानि यह जो cell है, वो उम्र के लिए या पूरा आप ना लिखे, केवल इस पर यहां पर उम्र लिख सकते हैं, या age लिख सकते हैं, उसके बाद आपको लिखना है, यहां अधारा से बत्तिस साल के लोगों को एंटर करना ठीक है, हमने यहां पर इसको message दे दिया, कि आपको इस cell में करना क्या है, अगर वो यह नहीं करता है, तो यहां पर उसको stop करेंगे, और लिखेंगे, आपने गलत टाइप किया है, नीचे message दे देते हैं, केवल 18 से 32 साल के लोगों को फीड कीजिए, यह देखिए, हमने यहां पर इंपर मैसेज में इसको बताया, कि यह जो cell है, वो उम्र के लिए है, और यहां केवल 18 से 32 साल के लोगों को आपको एंटर करना है, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, तो आपको एक error message दिखाई देगा, कि आपने गलट type किया है, यहां केवल इन लोगों को फीड के लोगों को देख लेते हैं, कि यह message कैसे काम करता है, इसको यहां से OK कर दीजिए, आप देखिए, आप जब भी किसी cell को select करेंगे, तो वो selection के साथ की आपको यहां पर एक message दिखाई दे यहां पर उसको message दिखाएगा, यह error message है, कि आपने गलट type किया है, केवल 18-32 साल के लोगों को feed कीजिए, तो यहां पर जो भी व्यक्ति इसको type करेगा, वो कभी गलती नहीं करेगा, कि आप data validation को वहां पर लगा के रखेंगे, उसको यह दिखाई दे जाएगा, कि अगर मैं आपने जो figure enter की है, वो गलत है, लेकिन आप इसको custom अगर बना लेंगे, तो यह और भी ज्यादा अची तरीके से, किसी भी data entry करने वाले operator को यह साफ साफ दिखाई दे जाएगा, कि उसे क्या type कर रहा है, तो आशा है, आपको आज का session data validation समझ में आ गया होगा, अगर यह channel आ आपको अच्छा लगा हो, तो इससे subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए, धन्यवाद